नमस्कार दोस्तों, टीचर से नमें आपका स्वागत है आज हम डिसकस करेंगे यूनिवर्सिटी अप लखनो या लखनो यूनिवर्सिटी में एक शूज बैकेंसी निकला है जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो टोटल 190 पोजिशन से टीचिंग फैकल्टी में और यह जो बैकेंसी है मैंने सालरी भी यहां में इंसन किया है तो चलिये चलते हूं उसका ओफिसियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिसकस करते है सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूगे हम यहाँ टीचिंग रिलेटेट सारे सारे स्टेडीज, कम्पिटेटिब एकजाम्स और जॉब्स के बारे में डिसकस करते हैं तो जिन्होंने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकिसन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा तो यह आप देख सकते हो, यह है लखनो यूनिवर्सिटी का ओफिसियल वेबसाइट और यहां देखे, बहुत सारे ओफिसन दिखाई दे रहा होगा, साइद आपको मेनू दिखाई दे रहा है तो यहां देखे, मेंशन किया गया है कैरियर केरियर में यहां बहुत सारे वैकेंसी है यहां पूरा उपर मेंसन किया गया है कि वैकेंसी इन यूनिवर्सिटी तो हम इसी के उपर क्लिक कर लेते हैं तो यह यूनिवर्सिटी का डेडिकेटड पेज है जहां आपको सारे के सारे वैकेंसी के जो update है यह आपको मिल जाएगा पूरा देखे ऊपर जो mention किया गया है number one position पे notice regarding the recruitment of post of assistant professor, associate professor and professor in various department तो हम इसी के ऊपर जो view लिखा हुआ है तो view के ऊपर click कर लेते हैं तो यह है इसका notification मैं इसको थोड़ा सा zoom कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे तो यहाँ आप देख सकते हो university of lakno advertisement का number दिया गया है और यह notification आया है 89 2021 को recruitment of the post of assistant professor, associate professor and professor last date of submission of online application is 39 2021 यह date को आप याद रखिए ठीक है 30 September इसका last date है बाकि सारे के सारे advertisement के बारे में यहाँ बताया गया है आप यहाँ देख सकते हो तो यहाँ देखे है mention किया गया है vacancy के बारे में vacancy position for the post of assistant professor आप देख सकते हो कितने सारे department है मैं explain नहीं कर पाऊँगा क्योंकि यह बहुत vacancy है ठीक है तो आप यहाँ देख सकते है जितने भी सारे department है सारे सारे department में यह vacancy है English and modern European languages, German, Russian, Arabic, Arabic, Arab culture आप यहाँ देख सकते हो बहुत बड़ा लिस्ट है मैं scrolling कर रहा हूँ तो आप यहाँ देख सकते हो पूरा एक लंबा लिस्ट दिया गया है तो आपको यहाँ ढूनना पड़ेगा कि आप कौन सा department से बिलोंग करते हो और आप कौन सा position के लिए apply करना चाहते हो ठीक है देन बाकी यह है associate professor का vacancy यह भी एक बहुत लंबा सा list है आप इसको देख सकते हो आपको थोड़ा time लगेगा मगर आपको देखना पड़ेगा यदि आप apply करना चाहते हो आप interested हो इसमें पूरा एक बहुत बड़ा list देन professor का vacancy university में जितने भी सारे department है सारे का सारे department के लिए vacancy है ठीक है बाकी यहाँ देखे pay matrix के बार में मेंशन किया गया है जो assistant professor है उनके लिए मिलेगा जो 57,700 associate professor को मिलेगा 1,31,400 करके और जो professor है उनको मिलेगा 1,44,000 बाकी इसको apply करने के लिए आपको जो application fee देना पड़ेगा यह आपको देना पड़ेगा 15 से रूपया ठीक है 1,500 देने पड़ेगा कौन कौन देगा इसको unreserved, obc and ews category से जो आते हैं ठीक है इसके अलाबा जो result category से बिलंग करते हैं जो इसकी ACST candidate उनको देना पड़ेगा 12,000 रूपया आप यहां देख सकते हो mention किया गया है ठीक है 1500 और 1200 देन बाकी कुछ general instruction यहां दिया गया है कि पहले जो भी apply किया था इस प्रकार का कुछ vacancy निकला था तो उनको दुबार apply करने की जरूरत नहीं है बाकि इस related कुछ mention किया है तो आप देख लेगा जो भी student पहले भी बहुत पहले apply किया था थोड़ा देख लेना इसको ठीक है तो यह है इसका notification तो अभी हम देखते हैं कि इसको apply कैसे करना है देखे यही page में आपको यहाँ मिल जाएगा left side में recruitment portal ठीक है तो इसी portal के उपर आपको क्लिक करना है तो यह है आपका recruitment portal recruitment portal में आप यहाँ देख सकते हो right side में यहाँ देखे mention किया गया है sign in new registration create your account और active your account तो जिन्होंने पहले अपलाई किया था तो वो चाहे तो अपना जो account है तो active कर सकता है और जो new register करना चाहता है तो यहाँ new registration के उपर click करके new register कर सकता है जो sign in जो अपना password and id पता है तो वहाँ sign in भी कर सकता है बाकि यह जो notification आप यहाँ click करके भी आपका notification देख सकते हो बाकि यहाँ कुछ छोटा मोटा guidelines यहाँ दिया गया है apply करते बक्त आपको आपका जो photo का size है वो कितना होना चाहिए आपका email id है या signature है यह कैसे कैसे देना है बाकि यहाँ कुछ दिया गया है कि यह दि किसी प्रकार का आपका problem है यहाँ देखा है बहुत सारे एक huge vacancy है एक पुरा full list दिया गया है ठीक है तो जो भी कोई interested हो तो आप यहाँ apply कर सकते हो यह सारे के सारे position के लिए इसका जो link है मैं दे दूँगा description में आप वहाँ जाकर इसको download करके आप देख सकते हो कर सकते हो कि आप कौन सा category से बिलंग करते हो और कौन position के लिए apply कर सकते हो ठीक है तो यह था detail so thank you all the best